हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चुनाव के बाद झारखंड में देखिए ये पहली भर्ती आ चुकी है और मैंने जैसा आपको पहले भी कहा था कि देखिए झारखंड में ना छोटी-छोटी भर्तियाँ आती रहती है, इसका आपको पता नहीं चलता है। दस वैकेंसी, बारह वैकेंसी, पंद्रह वैकेंसी या फिर एक से दो वैकेंसी भी आपके ब्लॉक लेवल पे हमेशा निकलती रहती है। मैं ये चैनल इसीलिए ओपन किया हूँ ताकि झारखंड के आसपास में जो ब्लॉक में, गाँव में रहने वाले लोग हैं, जिन्होंने थोड़ी बहुत पढ़ाई करी है, काम ग्रेजुएशन तक पढ़ाई करी है, इंटर पढ़ाई की है, मैट्रिक पढ़ाई की है, तो वो अपने आसपास में जॉब कर सकें। इस चैनल को खोलने का पूरा मेरा पर्पस यही था। तो फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको इसी रिक्रूटमेंट के बारे में खबर दूँगा। आगे बढ़ूं उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, जो लोग भी पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं या आपका ही चैनल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि आगे आने वाले समय में भी आपको रेगुलर अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलता रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सभी चीज़ों को कवर करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, इसकी जो पीडीएफ है आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगा और ये फॉर्म जो है आपको ऑफलाइन मोड में भरना है, पैसे नहीं लगेंगे, सिर्फ ऑफलाइन मोड में आप फॉर्म को जो है प्रिंट करा लीजिएगा, पीडीएफ को प्रिंट करा लीजिएगा, उसके बाद उस फॉर्म को भर लीजिए और ऑफलाइन माध्यम से आप इसे भेज सकते हैं। तो चलिए एक एक करके सभी जानकारी जो है आपके साथ में रख देता हूं। इसकी योग्यता देखिए दसवीं पास है, यानी कि टेंथ पास कोई भी इस फॉर्म को भर सकता है, पहली बात। दूसरी बात, इसकी जो लास्ट डेट है दोस्तों वो है बारह बारह दो हज़ार चौबीस, यानी कि आप बारह दिसंबर से पहले तक इस फॉर्म को अप्लाई कर दें। बारह तारीख को शाम पाँच बजे तक के बाद से जो ये फॉर्म को नहीं लेंगे, और वैसे भी पाँच बजे के बाद कोई भी डाकिया आपके फॉर्म को जो है कहीं पहुंचाने वाला है नहीं। दूसरी बात, एएम मैंने लिख दिया, यहाँ पे एक्चुअली पीएम होना चाहिए। अब आगे देखिए, ये सैलरी जो है इक्कीस हजार रुपये पर मंथ मिलेगी और उम्र सीमा जो है इसकी अट्ठारह साल रखी गई है। मिनिमम उम्र सीमा अट्ठारह साल और मैक्सिमम जो है अठारह प्लस जिनका भी होगा वो इस फॉर्म को भर पाएँगे। ये तो हुई छोटी-छोटी मगर मोटी बातें। आगे बढ़ेंगे उससे पहले एक सूचना मैं आप लोगों को देना चाहता हूं। देखिए, आपके डिस्ट्रिक्ट से या आपके ब्लॉक से जब भी रिक्रूटमेंट आए तो उसकी सूचना मैं आपको दे सकूँ, इसलिए नीचे आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखेंगे कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। और एक और बात, आपकी योग्यता क्या है, आपने टेंथ पास कर रखी है, ट्वेल्थ पास कर रखी है, ग्रेजुएशन कर रखी है, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ। और जिन लोगों ने ग्रेजुएशन कर रखी है वो पोस्ट ग्रेजुएशन कर लें। गवर्नमेंट कॉलेज में पीजी करने का पैसा कुछ लगता नहीं है, नाम मात्र का लगता है। अगर आप कुछ नहीं कर रहे हो फिर भी पढ़ाई करते रहें, हज़ार दो हज़ार रुपये में आपका पीजी हो जाएगा। पढ़ना कितना होता है ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है, तो प्लीज़ पीजी वगैरह कर लें आप। अब देखिए मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ। ये फॉर्म रहा, ये पीडीएफ आपको TELEGRAM CHANNEL पे मैं आप लोगों के लिए दे दूंगा। ये देखिए छोटा सा ही फॉर्म है, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं। यहाँ देखिए आपको अपना नाम भर देना है, यहाँ पे अपना पिता का नाम, सारे कुछ जो है, एक मिनट में इस कलर को चेंज कर लूँ ताकि आपको अच्छे से दिख सके, ठीक है।
यहाँ से आप देख लीजिए, सबसे पहले आपको क्या दिख रहा होगा, यहाँ से देख लीजिए आप, यहाँ से आपको दिख रहा होगा नाम, अपना नाम आप यहाँ पे हिंदी में लिख देंगे। जैसे मेरा नाम है मिथुन तो मैं यहाँ पे मिथुन लिख दूंगा, ठीक है। मिथुन लिख दिया मैंने, मिथुन कुमार सिंह, ठीक है। अब यहाँ पिता का नाम है तो मेरे पिताजी का नाम क्या जो भी है वो मैं यहाँ पे लिख दूंगा। एक्चुअली मैं बताना नहीं चाहता हूँ, आप अपने पिताजी का नाम लिख लेंगे, पूरा नाम, पूरा नाम अपना भी और अपने पिताजी का भी पूरा नाम। फिर वर्तमान पता जहाँ पे आप रह रहे हैं, साथ में मोबाइल नंबर, अस्थायी पता में जो है अपना मोबाइल नंबर भी मेंशन करना है, पिन कोड भी आपको मेंशन करना है, याद रखिएगा। इसके बाद ही आगे बढ़िएगा आप। आगे देखिए, जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ आपको लिख देना है और आपने कितनी पढ़ाई करी है, और अगर कहीं पे वर्क एक्सपीरियंस है तो वो भी आप यहाँ पे ऐड करेंगे। आगे देखिए, एक स्व अभिप्रमाणित फोटो है, यहाँ पे आप फोटो चिपका देंगे, ठीक है। और बाहर से, जैसे कि मैंने अभी फोटो चिपका ली, एक मिनट में एग्जांपल दिखाता हूँ आपको। मैंने सपोज करो यहाँ पे फोटो चिपका दी, अब मैं बाहर से जो है मिथुन लिखना शुरू करूंगा, ठीक है, मिथुन लिखना शुरू करूंगा और पूरा साइन कर दूंगा फोटो के ऊपर। ये होता है सेल्फ अटेस्टेड फोटो। अब देखिए, आवेदन करने के लिए आप किस श्रेणी में आते हो, आपने पढ़ाई कर ली है, कहीं पे काम कर रहे हो या फिर आप रिटायर हो गए हो, ये सब कुछ आप यहाँ किन्नर हो, आप ये सब कुछ आप फिल कर सकते हो, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा और फिल कर लीजिएगा आप, जहाँ से आप भर रहे हो, कहाँ पे भर रहे हो, ये सब, और यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपना कर देना है। अब देखिए जो इंपॉर्टेंट बातें हैं, कौन कौन इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएगा। पदों की संख्या में बताऊं तो दस पद है, ज़्यादा पद तो है नहीं, दस ही पद है। और उम्र सीमा देखिए यहाँ पे अठारह साल मिनिमम रखी गई है, मैक्सिमम जहाँ तक जा सकता है। और शैक्षणिक योग्यता जो है आपकी वो मैट्रिक या फिर टेंथ तक काम आपका चल जाएगा, सीधी सीधी बात है। और यह जो है देखिए, ये वैकेंसी अस्थायी है, कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे है, कोई वेतन आपको नहीं मिलेगा, लेकिन सात सौ रुपये पर डे मिलेगा, तो आप समझ लीजिए कि आपका इक्कीस हजार रुपये पर मंथ लगभग लगभग बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ जो पात्रता दी गई है, एलिजिबिलिटी दी गई है, यहाँ से देख लीजिए, आवेदन भारत का नागरिक हो, आवेदक खूंटी राज्य का निवासी हो। देखिए यहाँ पे गड़बड़ी हो गई कि सिर्फ खूंटी वाले से भर पाएंगे, लेकिन आप जिस जिले से भी इस वीडियो को देख रहे हैं वहां से भी वैकेंसी आएगी, तो नीचे कमेंट करके अपने जिले का नाम जरूर आप लिख देंगे। किसी भी आपराधिक मामले में आरोपी या फिर दोषी सिद्ध नहीं हुआ हो। आवेदन कहाँ भरना है, भेजना है आपको, सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकार प्राधिकार व्यवहार न्यायालय खूंटी, पिन नंबर है eight three five two one zero, इस पर आपको भेज देना है, ठीक है। अब यहाँ से देख लीजिए, आवेदन के लिए जो है आवेदन करने का पता यहाँ पे फिर से एक बार दिखा दिया गया है, बारह बारह साढ़े चार बजे तक आपका जो है आवेदन लिया जाएगा। यहाँ पे लिख दिया गया है अपराह्न, यहाँ भी गलती है, जैसे कि मैंने वीडियो में शुरू में अपराह्न बता दिया था, एक्चुअली ये पूर्वाह्न होगा, पीएम होना चाहिए, यहाँ पे मिस्टेक है यहाँ पे, ठीक है। आगे देख लीजिए, ये रहा इनका official website Khunti dot D court dot G O V dot in पर जाकर आप खुद से जो है वेबसाइट से इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। बाय the way ये फॉर्म जो है मैं आपको TELEGRAM CHANNEL पे अपलोड कर दूंगा। यहाँ भी गड़बड़ी है, देखिए पांच अनपराहन लिखा हुआ है, अपराह्न नहीं पूर्वाह्न होना चाहिए था, ठीक है। तो आप या तो डाक के माध्यम से दे सकते हैं या फिर हाथों हाथ भी जाकर आप जो है इस पते पे दे सकते हैं। तो जो भी खूंटी जिले से हैं, खूंटी जिले वाले अप्लाई कर रहे हैं और भी जिले से रिक्रूटमेंट आएगी उसकी सूचना मैं आपको देता रहूंगा इस चैनल के माध्यम से। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.